पेएंट का प्वीन भूल गए है तो उसे कैसे पता करें थैलो दोस्तों वेलकम ङब्राइक टु मैं चैनल हमने लटेश दोफ लोग इस वीडियो बन जानूँ गए यह टेटल पेमेंट बैंक का पीन भूल गए तो उसे कैसे पता करें तो इसके लिए आपको यह टेल अप्लिकेशन को मैं यहाँ पर open करता हूँ open करने के बाद यहाँ पर आपको दिख रहा हुगा यहाँ पर second बेढ़े तो आपको देते हैं नेट बहुत शुलो चल रहा है हाँ तो यहां पे उसके बाद आपको यहां पर देख रहा होगा प्रफाइल का उपसे उपर में तो परफाइल पर आपको क्लिक करना है परफाइल पर पर क्लिक करने के बाद परफाइल पर जैसे क्लिक करोगे उसके बाद यहां पर कि क्लिक करो आपको यहाँ पर स्क्रोल करना इसक्रोल करने के बाद्म को सबसे कि इसके ऐसके are यहां पर आपको यहां पर नीचे सबसे नीचे देख लेना फोर्गेट एमपीन तो आपको उस पर किलिक करना है फोर्गेट एमपीन पर जैसे ही किलिक करोगे आप तो यहां पर आपको नाम लिख देना है तो यहां पर मैं नाम लिख देता हूँ उसके बाद आपको last name लिख देना है उसके बाद यहाँ पर आपको अधार कार्ट से आपको देख लेना है यहाँ पर आपका क्या था अधार कार्ट से आपका क्या date of birth है तो आपको देख लेना इस account का date of birth उसके बाद यहाँ पर डाल देते हैं date of birth देने के बाद आपको Okay click करना उसके बाद continue क्लिक करना है जैसे ही आप continue पर click करोगे तो यहाँ पे omtp यहाँ पर मांगेगा इसके बाद देखो यहाँ पे आपका कुछ process हो रहा है उसके बाद यहाँ पर direct आपको email डालना है 해 couple nya जालता हूं email डालने के बाद आप यहां पर फिर से MPIN डालोगे तो आपका confirm हो जाएगा तो मुझे MPIN पता है तो मैं यहां पर forget नहीं करूँगा यहां से बैक हो जाते हैं तो दोस्तों आप इस तरह से MPIN को forget कर सकते हो तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें comment बता है आप हमारे चैनल पर न्यू आए है तो चैनल को subscribe कर लें थैंक्स पर वाचिंग बाई बाई